नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Names World में। मैं Kamlesh Kumar. आज हम लोग जानेंगे amardeep name ka matlab और अमरदीप नाम के राशिफल के बारे में। दोस्तों साथ ही साथ हम लोग यह भी जानेंगे कि अमरदीप कौन से धर्म के लड़कों का नाम होता है और अमरदीप नाम के लड़कों के लिए कौन सा रंग शुभ होता है, कौन सा दिन शुभ होता है, कौन सा पत्थर शुभ होता है। सबसे खास बात दोस्तों यह जानेंगे कि अमरदीप नाम के लड़के कौन से क्षेत्र में अपना करियर बना सकते हैं जहां उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा सफलता मिलेगी। दोस्तों इससे पहले कि वीडियो को शुरू करें, आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं amardeep ka matlab. तो आप सभी को बता दें दोस्तों कि amardeep ka matlab होता है अमर प्रकाश। अमर प्रकाश को हम लोग अमरदीप कहते हैं या प्रकाश का एक स्रोत को हम लोग अमरदीप कहते हैं। जहाँ से प्रकाश आती है उसे हम लोग अमरदीप कहते हैं। दोस्तों अमरदीप नाम का अगर अंग्रेजी में मतलब जाने तो आप सभी को बता दें कि इमोर्टल लाइट को हम लोग अमरदीप कहते हैं। चलिए दोस्तों अब जानते हैं कौन से धर्म के लड़कों का नाम अमरदीप होता है। तो आप सभी को बता दें हिंदू धर्म में लड़कों का नाम अमरदीप होता है। दोस्तों राशिफल की बात करें तो मेष राशि होता है अमरदीप नाम के लड़कों के लिए। चलिए दोस्तों अब जानते हैं शुभ अंक की बात। तो अमरदीप नाम के लड़कों के लिए शुभ अंक नौ होता है। और दोस्तों अमरदीप नाम के लड़कों के लिए शुभ रंग की बात करें तो लाल, सफ़ेद और पीला कलर अमरदीप नाम के लड़कों के लिए बहुत शुभ होता है। शुभ दिन की बात करें तो शुभ दिन है मंगलवार। दोस्तों चलिए अब जानते हैं कौन से पत्थर जो है अमरदीप नाम के लड़कों के लिए शुभ होता है। तो शुभ पत्थर मूंगा अथवा गार्नेट रत्न जो है अमरदीप नाम के लड़कों के लिए बहुत शुभ होता है। चलिए दोस्तों अब जानते हैं कौन से क्षेत्र में अमरदीप नाम के लड़के अपना करियर बना सकते हैं। तो आप सभी को बता दें दोस्तों कि सेना में, आर्किटेक्ट में, अस्त्र शास्त्र, वास्तुशास्त्र में करियर या इनसे जुड़े सेक्टर में अपना करियर बना सकते हैं या खुद का कोई बिजनेस करके अपना जीवन सफल कर सकते हैं। दोस्तों ये खास बातें थी अमरदीप नाम के लड़कों के बारे में। अगर आपको भी किसी नाम का अर्थ जानना है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्त दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले नाम के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।